आज है चांद रात मेरे फाइनल पेपर चल रहे हैं जो की फाइनल है अभी भी मैं आज एक पेपर देकर आई हूँ और मैंने दिया है और आज को मेरा पेपर बहुत ही अच्छा हुआ है वो कंप्यूटर का था आज अब कल है मेरा जीके का तो मैं नहादो के रेडी हो गई हूँ जैसे कि आपको पता है कि आज चांद रात है और कल है रमजान का पहला रोजा सो सबसे पहले आप सभी को मेरे दिल से रमजान मुभारत अभी चांद रात है इसलिए मैं रेडी हो गई हूँ और कल है मेरा जीके का पेपर सो मैं जा रही हूँ कुछ रिवीजन करने क्योंकि मैंने पहले से ही सब पढ़के रखा है अब मैं थोड़ा सा रिवीजन करने ही जब पेपर आ रहे हैं तो रिवीजन करना तो बनता है और गाइस आज आज का डेव बहुत टायरी किया है अभी मुझे चट पर जाना है थोड़ी सी दूप लेने के लिए अभी तो मैं विंडो पर खड़ी हूं किचन के थोड़ी सी दूप आ रही तो मैंने सुचा वीडियो स्टार्ट करके ही चलते हैं चट पे क्योंकि छत पे तो बहुत ज्यादी धूप है तो वीडियो शूट नहीं हो पाती तो मैंने सुचा अभी इसे कर लेते हैं और मैं आपको दिखा दूँगी मैं गई हूं छत पे और मैंने खाना वाना खा लिया है अब थोड़ा सा रिवाइस करना है पेपर का वो तो बहुत ज़रूरी है तो चलिए पहले उपर चलते हैं फिर पढ़ेंगे नीचे आके अपना तो गाइस मैं चट पे आचुकी हूं यहां पर बहुत तेज दूप है और मुझे आये काफी देर हो चुकी है तो मैं सोच रहे हूं नीचे चलते हैं तो चलते हैं क्योंकि गर्मी लग रही है अब मुझे ऐसा लगता है कि गर्मी आ गई है तो गाइस मैंने एक चिप्स लिया है और छोटा सा ली लिया है वरना ममे कहीं कच्छे खाती हो तो चले नीचे बहुत तेज भूप लग रही है तो गाइस अब मैं जा रही हूं थोड़ा रिवाइस करने पेपर है कल मजाक्त में नहीं ले सकते हैं हाँ मेना कल जीके का भी है आर्ट का भी है तो आर्ट की तो प्रैक्टिस मुझे है तो सारा टाइम अभी जीके में जाएगगो तो चलिए रवाइस करते हैं सो गाईज अब हमें चान दिख चुका है आप देख सकते हैं हम छट पे हैं और हमें चान दिख चुका है तो सभी को दिल से रमदान मुबारक और गाईज अभी चान दिख चुका है तो मैंने देखकर दुआ पढ़ लिए फिर मैंने सोचा चलिए शूट कर लेते हैं तो फिर मैंने वीडियो आउन करी चट पे देखे कितना दे रहा है आप लोग कॉमेंट सेक्षिन में बताइएगा कि आप ने किसने कल रोजा रखा और मेरा कल जो पेपर है मैंने उसका रिविजन कर ली हूँ अभी हमने खाना नहीं खाया है हमने सोचा है कि अभी मेरे भाई आएंगे तो हम उनके साथ खाएंगे अभी अभी खाना खाकर जा चुके हैं क्योंकि उनकी तरह भी बारा बजे खत्म होगी और भाई अभी आजाएंगे साड़े नौ बचे और गाईज और गाईज हम लोग जब मगरिब की नमास पढ़के छट पर गए तो हम लोग ने चान को देखकर दुआ मांगी और गाईज हम लोग ने दुआ मांगी और हम लोग को दुआ मांगने के बाद ही हम लोग को सामने पटा के पूरते हूँ नजर है और गाइस वो आस्मान में कितने अच्छे लग रहे पटा के लेकिन उससे भी ज्यादा प्यारा आज चान निकला है और गाइस पापा किसी काम से बाहर गए थे तो वो आ नहीं पाये थे हम लोग के साथ छट पे नहीं जा पाये थे लेकिन हमने और अमी और मेरे भाई ने देख लिया एक साथ वर्णा हम सारी तामली एक साथ छट पे जाकर देखते थे और एक मेरे भाई तो लगनाव में को कि वहां पर पढ़ रहे हैं तो वो इस साल नहीं है हम लोग के साथ रमजान में तो कोई बात नहीं मैंने उनको वीडियो पर किया था तो उन्होंने भी हम लोग को वहां का चांद दिखाया और अभी अपको मुबारक पाती तो गाईस मैं आपसे एक बार कहना चाहती हूं थाइंक्यू और यूर्स सपोर्ट गाईस क्यूंकि आप सब मेरे वन के सब्सक्राइबर करा दिये हैं यह मेरे लिए सबसे बड़ा गेफ्ट है क्योंकि मेरा 14 मार्च को बर्थडे है तो मुझे यह सबसे बड़ा गेफ्ट म दें वैसे थाइं क्यू बेरी मच गाईस बेरी मच सो मैंने काफी दिनों से लॉंग वीडियो नहीं डाली कि व्लॉग शूट नहीं किया था कि मैं अपनी पेपर का प्रप्रेशन कर दे थी आज आज मैंने सोचा है कि 13 के बाद मेरी जो छुट्टियां हो रही है उसमें मैं व्लॉग करूंगी डेली लेकिन डेली इंपॉजिबल नहीं है एक दिन छोड़कर एक दिन करेंगे सो ताट सेट अगाईस अभी हम लोग खाना खाएंगे फिर उसके बाद का आपको बताएंगे फिर व्लॉग एंड करेंगे मैं मैं कल अरत को आपको चांद डिखा दिया था फिर उसके बाद आपको कुछ धिखा नहीं पाई क्योंकि मैं फिर लरण कर रही थी मैं सों गई ज्यादा लेट हो गया था एंड फिर मैं सेरी में उठी हुएं री फिर मैं कल कले ने भूल गैंड अभी बज़ रहा है 1-7 हो रहा है और मैं स्कूल से आ चुकी हूँ मैंने पेपर दे दिया है और मेरा पेपर बहुत ही अच्छा हुआ है अब कल मेरा संस्कृट का पेपर है और फिर उसके बार मेरी चुट्टी हो जाएंगी और प्रेंस मैं रोजा हूँ मैं आपको बताया था कि मैं कल रोजा रहूंगी तो अभी मैं रोजा हूँ और घर में जितने भी लोग हैं अमी अबु भाई और मैं सारे लोग रोजा हैं और अभी अम्मी Qur'ाड पढ़ रही है और अभी कम हैं जा रही हूँ नमाज पढ़ने सो मैंने समचा की क्लिप निकाल लेते हैं और वीडियो याड अलोंग हो रही है तो उसके लिए सॉरी सो दाट से एंड से टू यू बाई सो गाइस थाइंक पर वाचिंग मैं वीडियो थाइंक यू गाइस सो बाई